नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजकुमार है और पिछले एक साल से ऊपर हो गया मैं IMC Bussiness को कर रहा हूँ। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, IMC Bussiness एक नेटवर्क मार्केटिंग के द्वारा किया जाने वाला एक बिजनेस है। दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा, जैसा कि इस पूरी दुनिया में कम से कम पचानवे परसेंट लोग ऐसे हैं जो जॉब के चक्कर में लगे रहते हैं, या तो वो जॉब करते हैं या कोई अपना बिजनेस करते हैं। लेकिन होता क्या है कि अगर आप जॉब कर रहे हैं तो वो जॉब जो होती है आपकी, वो आपको बस उतना ही पैसा देती है जितना आप काम करते हैं, या उससे ज़्यादा आपको काम करना पड़ेगा और आपको पैसा कम मिलेगा। लेकिन और जो दूसरा बिजनेस होता है जो प्रत्यक्ष रूप से लोग कर रहे हैं आजकल, किसी भी चीज़ के लिए जो बिजनेस होता है, तो उसमें क्या है कि आपको इन्वेस्टमेंट भी करना पड़ता है, और जो वो इन्वेस्टमेंट आप करते हैं उस पैसों को जब आप लगा के इन्वेस्टमेंट करके आप कोई बिजनेस तैयार कर रहे हैं और कर रहे हैं, उसकी कोई ये गारंटी नहीं होती कि वो बिजनेस चलेगा या नहीं चलेगा। आपका पैसा डूब जाएगा या आपका पैसा उसमें सक्सेस हो जाएगा। इसलिए ये जो प्रत्यक्ष रूप से बिजनेस किया जा रहा है या एक जॉब किया जा रहा है, तो उसमें इंसान को सक्सेस बहुत ही कम चांस होता है कि मिले। मैं ये नहीं कहता कि नहीं मिलती है, मिल जाती है, लेकिन अगर आपके पास पैसा नहीं है और आप जीवन में कुछ करना चाहते हैं, आप जिस भी एज में हैं, तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप कोई भी नेटवर्क मार्केटिंग को ज्वाइन कीजिए। मैं कोई भी इसलिए कह रहा हूँ कि आप उस नेटवर्क मार्केटिंग के, उस बिजनेस के बारे में, उस मार्केटिंग के बारे में ये देखिए कि उसका प्लान क्या है, वो कंपनी कैसी है, और आप उसमें काम अगर कर रहे हैं तो वो काम क्या आप कर सकते हैं या नहीं कर सकते, वो कैसा सिस्टम है, उस सिस्टम के बिहाफ पे आपको काम करना है। तो मेरा जो, मेरी जो थिंक थी, मैं जो भी सोच के, मेरी जो सोच थी इस बिजनेस में आने के लिए, वो यही थी कि अगर मैं जॉब करता हूँ तो अकेले मैं कितने घंटे जॉब कर सकता हूँ? तो उसमें जितना भी समय मैं उस जॉब में दूंगा, हालांकि मैंने जॉब भी किया है, मैं मैंने मल्टीनेशनल कंपनी में दस साल जॉब किया है, लेकिन वहाँ पे मैं उस तरीके से सक्सेस नहीं हो पाया। मतलब दस साल के अंदर मेरी बीस हज़ार इनकम हो पाई बस। आगे भी मैं अगर दस साल और करता तो वो ज़्यादा से ज़्यादा तीस चालीस हज़ार होती। इससे कुछ नहीं होने वाला है। इतना पैसा आप जो कमा रहे हैं वो आपके घर में ही सब लग जाता है, सब यूज़ हो जाता है। तो आप क्या है कि सिर्फ अपना जीवन यापन कर सकते हैं जॉब के थ्रू, लेकिन अगर आप नेटवर्क मार्केटिंग के थ्रू कोई बिजनेस कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको शुरुआती दौर में थोड़ा सा स्ट्रगल होगा, लेकिन आप जैसे जैसे उस बिजनेस को करते जाएंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट वहाँ पे आप आगे बढ़ जाएंगे। क्योंकि अकेले काम करना और एक नेटवर्क के साथ काम करना, ये दोनों एक बहुत अलग अलग चीज़ें हैं। जब आप किसी नेटवर्क के साथ जुड़ के काम करते हैं तो होता क्या है कि वो पूरा नेटवर्क जो होता है वो आपको सपोर्ट करता है, लेकिन आप अकेले अगर जॉब करते हैं तो आप इंडिविजुअल ही जॉब करेंगे। तो मैं जैसा कि मैंने IMC की टी शर्ट पहन रखी है और मैं IMC में ही वर्क कर रहा हूँ, अभी नेटवर्क बना रहा हूँ। कंपनी बहुत अच्छी है, इनके जो फाउंडर और चेयरमैन साहब हैं वो अशोक भाटिया और एमडी सत्यम भाटिया जी हैं। ये सब लोग बहुत ही अच्छे हैं। इनके बारे में मैंने जो भी सुना है या देखा है तो ये कंपनी भी बहुत अच्छी है। इसका मोस्टली प्रोडक्ट जो भी है वो सारा मैन्युफैक्चर जो भी है वो इनका खुद का है। तो कंपनी, इसलिए मैंने IMC को अपने मन से स्टार्ट किया हुआ है। और आज इतने समय में मैं एक तेरह चौदह महीने मेरे को हो गए हैं इसमें, तो मैं अभी एक अभी इतने बड़े लेवल पे तो नहीं आया हूँ, लेकिन मैं मुझे पता है कि मैं इस बिज़नेस में कर सकता हूँ कुछ। तो अभी मैं सुपरस्टार की पोस्ट पे हूँ और मैं आप सभी से, जो भी लोग आज खाली बैठे हैं, जो भी काम की तलाश कर रहे हैं, जो भी कुछ करना चाहते हैं, उनके पास पैसा है या नहीं है, वो इस बिज़नेस को ज्वाइन कीजिए। और IMC ही बेस्ट ऑप्शन है। आप इसको ज्वाइन कीजिए और इसमें आप काम करके देखिए, आपको रिज़ल्ट ज़रूर मिलेगा। दो चार महीने, दस महीने, साल भर, दो साल, जो भी समय लगता है। वैसे कहा जाता है कि तीस, तीन से पाँच साल आप नेटवर्क मार्केटिंग में काम कीजिए और हंड्रेड परसेंट आप सफल हो जाएंगे। लेकिन आपको तीन से पाँच साल कंटिन्यू उस पर फोकस करना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा। इसीलिए जॉब में ऐसा नहीं है। जॉब आप कितने भी साल कर लीजिए, बहुत कम चांस है कि उसमें आप सक्सेस हो जाएंगे। तो इसीलिए मेरे साथ आइए आप लोग और इस बिज़नेस को ज्वाइन कीजिए। बहुत ही अच्छा बिजनेस है, इसके प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे हैं, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट हैं, कंपनी बहुत अच्छी है, आयुर्वेद पे काम करते हैं, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट बनाते हैं, लोगों की हेल्थ के लिए ध्यान रखते हैं। ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छे प्रोडक्ट हैं, कोई केमिकल नहीं है। सीधी सीधी सी बात ये सोच लीजिए कि अगर आप अगर अपने घर के लिए कोई सामान लेकर आते हैं, अगर कोई सामान आपको चाहिए, हमारे को जीवन को चलाने के लिए कुछ ना कुछ तो चाहिए, खाने पीने की वस्तुएं चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम खाली पेट रहेंगे और ये जीवन चलेगा, नहीं, हमारे को कोई ना कोई वस्तु चाहिए। तो वो सारी चीज़ें जो भी हैं अगर हमें मिल रही है यहाँ पे और वो हमारा बिजनेस भी है, तो हम क्यों नहीं करेंगे। हम अगर वो बिजनेस भी है हमारा और वो वस्तुओं की हमें ज़रूरत भी है, तो वो बिजनेस भी माना जाएगा हमारा और क्या कहते हैं उसकी ज़रूरत भी है हमें, तो हम क्यों नहीं करेंगे। तो दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगा कि आप।